Hello everyone, how are you all. आप सभी लोग कैसे हैं? I hope आप सभी लोग खुश होंगे, मस्त होंगे, आराम से अपनी लाइफ एंजॉय कर रहे होंगे और साथ ही साथ अपनी स्टडीज़ भी कर रहे होंगे। तो आज मैं आप लोगों के लिए जो लेकर के आया हूँ, हमारे English के क्लास 11th का Hornbill जो है उसका चैप्टर नंबर 3 लेके आया हूँ। चैप्टर नंबर 3 का हमारा नाम क्या है? Discovering Tut. Discovering Tut का मतलब ये है कि किंग टट जो हैं, जो कि इजिप्ट के रहने वाले थे, उनकी खोज। अब उनकी खोज जो है एक बहुत बड़ा रहस्य का विषय था। उसके बारे में बहुत सारे फॉरेंसिक जो साइंटिस्ट थे जो कि, आ, खोजबीन करते हैं या जांच पड़ताल करते हैं और किसी भी पुराने राजा के बारे में जिसकी मृत्यु काफ़ी साल पहले हो चुकी है लेकिन उसके बारे में कोई इतिहास नहीं मिला, उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा साक्ष्य या तथ्य इकट्ठे करके और एक उसका इतिहास की रचना करने की कोशिश करते हैं या पता लगाने की कोशिश करते हैं कि उस समय में क्या कुछ रहा होगा। ठीक है guys, the saga continues, saga जो है वो कंटिन्यू होने वाला है, यानी कि डिस्कवरी जो है इसे हम यहाँ पे कंटिन्यूटी में देखने वाले हैं और उसी के बारे में कुछ रोचक तथ्य जो है आज हम जानेंगे। ए आर, अ, विलियम्स जो हैं उन्होंने इस चैप्टर को लिखा है। ठीक है गाइस, तो Discovering Tut में हमारे जो कैरेक्टर्स हैं, कैरेक्टर्स में हमारा सबसे फर्स्ट कैरेक्टर जो आता है वो किंग टट खुद हैं, जो कि लास्ट ईयर थे, आखिरी राजा थे पावरफुल फैमिली के, that had ruled Egypt, जिन्होंने इजिप्ट पर शासन किया था, and its empire for centuries, और इसके पूरे के पूरे साम्राज्य पर कई शताब्दियों तक। ठीक है, his preserved body was the first to be scanned. उनका जो प्रिजर्व्ड शरीर था, यानी कि इजिप्ट में जब किसी की मृत्यु हो जाती है तो मृत्यु होने के बाद उनके शरीर को लंबे समय तक सुरक्षित रखने के लिए, प्रिजर्व रखने के लिए उस पर कुछ तरह का लेप लगाया जाता है, पट्टियां बांधी जाती है और फिर उसे कब्र में दफना दिया जाता है। या कब्र नहीं होती वहां पर, एक्चुअली क्या होता है, पिरामिड्स होते हैं। पिरामिड्स के अंदर कुछ ब्लॉक्स बने हुए होते हैं, उन ब्लॉक्स के अंदर उनके शरीर को सुरक्षित रखा जाता है, वहां पर उन्हीं को कब्र माना जाता है। ठीक है गाइस, तो इस प्रकार से उनका जो शरीर था जो कि सुरक्षित रखा गया था, उसे सबसे पहली बार आधुनिक यंत्रों के द्वारा स्कैन किया गया था और उनके बारे में पता लगाने का प्रयास किया गया था। सेकंड, इसके अंदर हमारे कैरेक्टर आते हैं होवार्ड कार्टर, जो ब्रिटिश आर्कियोलॉजिस्ट हैं। आर्कियोलॉजिस्ट का मतलब ये होता है पुरातत्व वैज्ञानिक। पुरातत्व वैज्ञानिक का सीधा-सीधा आप मतलब ये समझ लो कि, अ, जहाँ पर भी कहीं एक्सकेवेशन वगैरह होता है, खुदाई वगैरह होती है, कुछ पुराने साक्ष्य मिलते हैं, तो वहाँ पर वो जा करके, अ, उनको स्टडी करते हैं, उनके बारे में और जानकारी इकट्ठा करते हैं और उसके बाद उनके बारे में बुक्स लिखते हैं। जैसे हड़प्पा के बारे में किसी एस्ट्रो, उसने आर्कियोलॉजिस्ट ने लिखा होगा, अ, कालीबंगा के बारे में। तो जितनी भी पुरानी जगह है उनकी जो खोज करने वाले या उनके बारे में अध्ययन करने वाले जो लोग होते हैं वो आर्कियोलॉजिस्ट कहलाते हैं।
Who in 1922, जिन्होंने 1922 में डिस्कवर्ड किंग टट्स टॉम, जिन्होंने किंग टट का जो टॉम है, टॉम यानी कि कब्र जो है, उसे खोज निकाला था। His search caused great damage to the king's preserved body, और उन्होंने जब वो वहां पर किंग टट की बॉडी के आसपास में जब वो खोजबीन कर रहे थे तो उसकी वजह से किंग टट की जो बॉडी है उसे काफ़ी डैमेज हुआ था, उस पर काफ़ी ज़्यादा चोट वगैरह लग गई थी, जिससे कि बाद में और ज़्यादा कंफ्यूजन होने लगे थे। ठीक है, थर्ड इसमें आता है Zahi Hawass, the secretary general of Egypt Supreme Council of Antiquities, जो एंटीक वस्तुओं को, अद्वितीय वस्तुएं जो हैं इजिप्ट की, उनको रखने वाली जो संस्था है उसके सेक्रेटरी जनरल थे ये सुप्रीम काउंसिल के। He scanned Kings Tut's mummy, यानी कि उन्होंने किंग टट की जो मम्मी है, मम्मी का मतलब माँ नहीं, उनका जो शव है, for an accurate forensic reconstruction, उन्होंने एक्यूरेट बिल्कुल सही तरह से फॉरेंसिक रिकंस्ट्रक्शन उनकी बॉडी का किया था, टट की बॉडी का, यानी कि उसके ऊपर सही तरीके से, सबसे सही तरीके से जांच पड़ताल करने वाले वही थे। थर्ड हमें यहाँ पे अपने जो कैरेक्टर दिखाई देते हैं उनका नाम है एमेनोटेप थ्री, जो कि किंग टट के या तो पिता थे या दादाजी थे, यानी किंग टट्स फादर और ग्रैंडफादर, उनके बारे में इतना एग्जैक्टली पता नहीं चल पाया, या तो वो किंग टट के पिता थे या फिर उसके दादाजी थे। वॉज अ पावरफुल रूलर, जो कि एक बहुत ही शक्तिशाली शासक थे, who ruled for almost four decades, जिन्होंने चार दशक तक यानी लगभग चालीस साल तक वहां पर इजिप्ट में राज किया था। फिर आता है एमेनोटेप फोर, जो कि एक वहां के शासक ही थे, ये भी राजा ही थे, लेकिन ये गॉड वॉर जो होती है ना, उस गॉड वॉर के अंदर पड़े हुए थे, यानी कि एक देवता अच्छा है, दूसरा देवता अच्छा नहीं है, इसको मैं पूजा करता हूँ तो इसको मैं बढ़ाऊंगा चढ़ाऊंगा, इसको मैं नहीं मानता तो इसको मैं नष्ट कर दूंगा, वो उस तरह की सोच वाले व्यक्ति थे। He promoted the worship of Aten, उन्होंने एथन की जो पूजा है, पाठ है, या उनकी जो आराधना है, उसको बहुत ज़्यादा प्रमोट किया था, उन्हें उसे बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ा करके लोगों के सामने बताया था। And changed his name to Akhenaten, और उन्होंने अपना नाम एमेनोटेप होने के बाद भी उन्होंने अपना नाम चेंज करके क्या कर दिया था, एखेनेटेन कर लिया था। He outraged the country by attacking Amun, और अमिन जो है एक देवता है और एटन जो है वो दूसरे देवता हैं, तो उनको गुस्सा मतलब इतना ज़्यादा आउटरेज कर दिया था, इतना ज़्यादा गुस्सा हो गए थे वो उन पे कि उन्होंने अमिन पे अटैक करना शुरू कर दिया था, जो कि एक मुख्य देवता थे। बाय स्मैशिंग हिज इमेजेस, उनकी जो भी चित्र थे या जो भी कहीं पर उनकी इमेज लगी हुई होती थी, पुतला होता था, उसे तोड़ करके, एंड क्लोजिंग हिज टेम्पल्स, और उनके जितने भी मंदिर थे उन्हें बंद करके। यानी कि यहाँ पर ये जो हमारा किंग है ये एथन की पूजा करता है और एथन को सर्वोपरि देवता मानता है।
एटन को, और साथ ही साथ ये अमन जो है उसे देवता नहीं मानता, उसकी पूजा नहीं करता, उसकी वर्शिप नहीं करता, उसके मंदिर तोड़ता है, उसकी मूर्तियां तोड़ता है और उन मंदिरों को बंद कर देता है। तो ये सारे के सारे कैरेक्टर्स हैं जो हमें इस चैप्टर में दिखने वाले हैं। मेन जो हमारी स्टोरी लाइन रहने वाली है इस चैप्टर के अंदर वो टट, किंग टट के आसपास ही घूमेगी और उसी के बारे में हम ज़्यादा से ज़्यादा कि एक्सकेवेशन में क्या निकल के आया, सिटी स्कैन में क्या निकल के आया। तो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग जो है स्टोरी लाइन नहीं है, डेटा बहुत ज़्यादा है जो हमें पता होना चाहिए कि किसने किस बारे में क्या कहा। ठीक है, किंग टट के बारे में डेटा आएगा वो हमें पता होना चाहिए, बाकी फॉरेंसिक जो रिपोर्ट्स हैं उनका डेटा आएगा वो हमें पता होना चाहिए। तो कोशिश करूंगा कि इस चैप्टर को एंजॉयबल बना सकूं। आ, बस आप लोगों का साथ इसी तरीके से बना रहे और आप लोग भी आ, कोशिश कीजिएगा कि इसे थोड़ा सा एंजॉय करने की कोशिश करें। हालांकि थोड़ा सा चैप्टर ऐसा ही है ये, है ना। चलिए तो बात करते हैं Discovering Tut The Saga Continues, A R Williams. He was just a teenager, वह केवल एक किशोर अवस्था का बालक था। व्हेन ही डाइड, जब उसकी मृत्यु हो गई। The last heir of a powerful family, आखिरी उत्तराधिकारी एक शक्तिशाली परिवार का, दैट हैड रूल्ड इजिप्ट, जिसने इजिप्ट पर शासन किया था, and its empire for centuries, और इसके पूरे के पूरे साम्राज्य पर राज किया था कई शताब्दियों तक। अब ये शताब्दियों तक राज करने का किसके लिए कहा जा रहा है? जिस परिवार का वो उत्तराधिकारी है, है ना, क्योंकि ये तो किशोरावस्था में मर गया तो कई सेंचुरीज तक, कई शताब्दियों तक ये कैसे राज कर सकता है। तो इसके परिवार ने कई शताब्दियों तक, कई सौ वर्षों तक वहां पर राज किया था। He was laid to rest laden with gold and even actually forgotten. उसे लेटाया गया था रेस्ट करने के लिए सोने से लाद करके, यानी कि उसकी मृत्यु के बाद में। जब देखो क्या होता है कि जहां पर ममीज बनती हैं इजिप्ट के अंदर, जहां लोगों को ना दफनाया जाता है ज़मीन में, ना जलाया जाता है, ना ही और कोई क्रिया की जाती है, उनके शरीर को एक तेल लगा करके, पट्टी बांध करके और एक आ, आप क्या कहते हैं उसे, कॉफिन कहा जाता है, कॉफिन के अंदर उसे रखा जाता है और कॉफिन में रख के उसे सुरक्षित किया जाता है। मुख्य रूप से ये काम होता है। तो यहाँ पर ये कभी भी नहीं मानते कि वह मर गया। इन लोगों की क्या विचारधारा है, वह रेस्ट कर रहा है, ही इज रेस्टिंग, और कभी इसका समय आएगा, कभी वो टाइम आएगा जब ये खड़ा हो जाएगा। ठीक है, स्कॉर्पियन किंग देख लेना मूवी, समझ में आ जाएगा कि ये क्या चल रहा है यहाँ पे इस चैप्टर के अंदर। स्कॉर्पियन किंग जो है या ममीज़ की जो और मूवीज़ हैं वो आप देख सकते हैं, उसके अंदर जो मुसीबत में पड़ने वाले जो हीरो हीरोइन होते हैं मोस्टली वो एक्सकेवेशन का ही काम करते हैं, वो आर्कियोलॉजिस्ट ही होते हैं कि वो पुरानी चीज़ों में जाकर के मम्मीज़ के वहाँ चले जाएंगे और उनके कॉफिन को खोल करके देखते हैं, फिर मम्मी ज़िंदा हो जाती है, फिर उनके पीछे पीछे भागती है, क्रीपी। <laughs> तो यही सारी चीज़ें हैं। तो गोल्ड से लदा हुआ था उसका जो शरीर था, मृत शरीर, एंड इवन एक्चुअली फॉरगॉटन, और वास्तविकता में या परिणाम स्वरूप समय के साथ उसे भुला दिया गया। Since the discovery of his tomb in 1922, जबकि उसका अब जब 1922 में उसका टॉम्ब यानी कि उसकी जो कब्र थी वो मिल गई थी, the modern world has speculated about what happened to him. तो अब जो मॉडर्न वर्ल्ड है वो अंदा, उसने अंदाज़ा लगाना शुरू कर दिया कि इसके साथ क्या हुआ होगा, इसकी मृत्यु कैसे हुई होगी, ठीक है। तो उसके बारे में अंदाज़ा लगाना लोगों ने शुरू कर दिया कि इसे क्या हुआ होगा, with murder being the most extreme possibility. और किस चीज़ का अंदाज़ा लगाने लगे कि इसकी तो हत्या की गई है। सर्वाधिक जो संभावना थी वो यही दर्शा रही थी कि इसकी हत्या की गई है। Now leaving his tomb for the first time in almost 80 years, अब जबकि उसे अपनी कब्र से बाहर निकाला गया था पहली बार लगभग 80 सालों में, Tut has undergone a CT scan. तो टट जो है उसे सिटी स्कैन के मध्य, माध्यम से गुजारा गया, उसके अंदर भेजा गया। सिटी स्कैन आप लोग अच्छी तरह से जानते होंगे, गोल सी मशीन होती है, उसके बीच में एक ट्रे जैसी होती है जिस पर, अ, पेशेंट लेटता है, वो ऐसे स्लाइड होकर के बाहर आती है, उस पर लेट जाता है पेशेंट और फिर वो स्लाइड होकर के अंदर जाती है और ऐसी गोल सी मशीन होती है, उसको सिटी स्कैन कहते हैं, ठीक है। तो सिटी स्कैन किया गया दैट ऑफर्स न्यू क्लूज, और सिटी स्कैन करने के बाद नए संकेत मिले about his life and death, कि इसका जीवन कैसा था और इसकी मृत्यु कैसे हुई। तो जब उसका सिटी स्कैन किया गया उसके मृत शरीर का 80 साल के बाद, तो उसके शरीर से हमें कुछ ऐसी चीजें पता चली कि ये जीवित था तो कैसा व्यक्ति था और मृत्यु के बाद में इसकी मृत्यु कैसे हुई। And provides precise data for an accurate forensic reconstruction, यानी कि उससे एक बिल्कुल सही डेटा हमें मिला, एक्यूरेट, जो कि फॉरेंसिक रिकंस्ट्रक्शन के लिए, फॉरेंसिक यानी वैज्ञानिक पुनर्विचार या पुनर्धारणा के निर्माण के लिए बहुत ही आवश्यकता, आवश्यक था। टू द बॉयश पैराहोआ, पैराहोआ का मतलब होता है, अ, प्राचीन मिस्र के अंदर राजा के पद को पैरो कहा जाता है। पैरो का मतलब होता है राजा। जैसे हम लोग राजा कह रहे हैं तो मिस्र के अंदर राजा तो कहेंगे नहीं, वहाँ हिंदी थोड़ी चलती है, तो वहाँ क्या कह देते हैं उसे, फेरो कह देते हैं। तो यहाँ पर ये क्या कह रहा है कि जब उसका सिटी स्कैन किया गया तो सही सही चीजें निकल के सामने आई, ताकि फॉरेंसिक रिपोर्ट बनाते समय इन सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए उस राजा के विषय में सही से सही तथ्य का पता लगाया जा सके, ठीक है। An angry wind stirred up ghostly dust devils as King Tut was taken from his resting place in the ancient Egyptian cemetery known as the Valley of Kings. अब देखिए, एक बहुत ही तेज आंधी तूफान जो है वो चलना शुरू हो गया। एन एंग्री विंड का मतलब ये है बहुत ही तेजी से चलने वाली हवा जो है, स्टिर्ड अप का मतलब शुरू हो गई या उछल करके आई। गोस्टली डस्ट और बिल्कुल भूतिया किस्म की, यानी कि डरा देने वाली जो डस्ट है, जो धूल का गुब्बार जो है वो बनने लगा। जैसे ही राजा किंग टट जो है उसके शरीर को उसके रेस्टिंग प्लेस से, रेस्टिंग प्लेस का मतलब होता है ये देखो इस जगह को कहा जाता है वैली ऑफ द किंग्स, ये वैली ऑफ द किंग्स है, यानी कि यहाँ पर सभी राजाओं की कब्रें बनी हुई है। जब वहां से उसे निकाला गया उसके कब्रिस्तान से, तो वहां पर अप्रत्याशित रूप से कई सारी घटनाएं होने लगी, यानी कि तेज आंधी तूफान चलने लग गया। ठीक है, dark bellied clouds had scudded across the desert sky all day and now were veiling the stars in the casket grey. अब जो है काले काले रंग के जो बड़े बड़े जो बादल थे वो अब आसपास से उड़ करके उस जगह पर आने लगे, यानी कि आसपास आसमान में जितने भी बादल थे वो बहुत ज़्यादा काले रंग के होकर के घुमड़ के वहां पर आने लगे। और डेजर्ट स्काई जो है, यानी कि उस रेगिस्तान का जो आसमान है वो पूरे दिन और अभी भी पूरी तरीके से ढके हुए था उस डेजर्ट को। साथ ही साथ आप ऊपर की तरफ देखोगे तो आपको कहीं पर भी स्टार्स वगैरह दिखाई नहीं देंगे। ऐसा लग रहा था कि पूरे आसमान को ग्रे कलर के कफन से ढक दिया गया है, यानी कि ये सारी की सारी चीजें अनिष्ट कारक बता रही हैं कि उसके शरीर को वहां से नहीं निकाला जाना चाहिए था, उसे नहीं छेड़ना चाहिए था। कहीं ना कहीं थोड़ा सा अंधविश्वास वाला आप यहाँ पर एक पक्ष देख रहे हैं कि जैसे ही राजा के शरीर को वहां से निकाला, तेज आंधी चलने लगी, तूफान आने लग गया, आसमान में काले बादल छा गए और ऐसा लग रहा था जैसे कि पूरे आसमान को ग्रे कलर के कफन ने ढक दिया हो, ऐसा प्रतीत हो रहा था। इट वॉज 6 पी एम, ये शाम के 6 बजे का समय था, ऑन फिफ्थ जनवरी 2005 और 5 जनवरी 2005 के दिन। The world's most famous mummy glided head first into a CT scanner. और दुनिया की सबसे प्रसिद्ध जो मम्मी है, मम्मी मतलब वापस बोल रहा हूँ, मम्मी का मतलब माँ मत समझना, मम्मी का मतलब जितनी बार इस चैप्टर में आएगा वो क्या है, संरक्षित शव के लिए कहा जा रहा है, यानी कि जिन्हें पट्टियों में बांध के रखा जाता है वो मम्मी। ग्लिडेड हेड फर्स्ट, जिसका सर पहली बार जा रहा था एक सिटी स्कैनर मशीन के अंदर। Brought here to probe the lingering, जिसे यहाँ लाया गया था ये पता लगाने के लिए, the lingering medical mysteries of this little understood young ruler who died more than 3300 years ago. यानी कि यहाँ पर लंबे समय से चली आ रही जो एक मेडिकल यानी कि चिकित्सा जगत के अंदर जो रहस्य बना हुआ था कि यार इस राजा की मृत्यु हुई तो हुई कैसे इतनी कम उम्र के अंदर, तो बहुत लंबे समय तक ये एक मिस्ट्री बनी रही of this little understood young ruler, जो कि जिसे कि एक छोटा सा समझा जा रहा है, यंग रूलर समझा जा रहा है, जो कि मर गया था, जिसकी मृत्यु हो गई थी मोर देन 3300 इयर्स अगो, 3300 साल पहले। ठीक है, तो एक ऐसा राजा जो 3300 साल पहले जिसकी मृत्यु हो गई, आज पहली बार उसे सिटी स्कैन में डाला जा रहा है ताकि चिकित्सा जगत के जो रहस्य हैं कि किस प्रकार से इसकी मृत्यु हुई, उन रहस्यों से पर्दा हटाया जा सके या उन रहस्यों का पता लगाया जा सके। All afternoon the usual line of tourist from around the world had descended into the cramped rock cut tomb some 26 feet underground to pay their respect. पूरी दोपहर के समय में यूजुअल लाइन यानी कि एक लंबी सी पंक्ति बनी रही टूरिस्ट की, यात्रियों की, जो कि दुनिया के कोने-कोने से आए थे, from around the world had descended, जो कि नीचे की तरफ जा रहे थे, नीचे की तरफ उतर रहे थे लाइन में, इनटू द क्रैम्प्ड, एक सकड़े से रॉक कट टॉम्ब, चट्टान काट कर जो बनाया गया था टॉम्ब जो है, यानी कि कब्र जो है, उसमें सम 26 फीट, जो लगभग नीचे की तरफ कितने बड़ी थी, 26 फीट अंडरग्राउंड, जमीन के अंदर बनी हुई थी, टू पे देयर रेस्पेक्ट. और ये सारे के सारे दुनिया से जो यात्री आ रहे थे वो क्यों आ रहे थे? अपना सम्मान किंग टट के प्रति प्रदर्शित करने के लिए या उनका रेस्पेक्ट करने के लिए। They gazed at the murals, और वो दीवारों पर बने हुए, ये देखो इस तरह की चित्रकारी होती है वहां पे दीवारों पे, तो वो दीवारों पर बने हुए जो चित्रकारी थी उनकी तरफ देख रहे थे। On the walls of the burial chamber, burial chamber का मतलब जहां पर दफनाने का काम किया जाता है। अब देखो बरियल चैम्बर जो है वैसा नहीं होता, इजिप्ट के अंदर जैसा होता है वो अलग होता है। एक पूरा का पूरा कमरा ही होता है जिसमें एक आराम से आदमी रह सकता है, लंबा चौड़ा कमरा होता है, उसमें बीच में एक पत्थर रखा हुआ होता है और उसी के ऊपर जो है मम्मी को लेटाया जाता है एक, अ, कॉफिन के अंदर, ठीक है ना। बरियल चैम्बर एंड पियर्ड, और वो वहां से झांक करके या ध्यान से देखने लगे एट टट्स ग्लिडेड फेस, और जो उसका चमकता हुआ चेहरा जो है उसे देखने लगे। The most striking feature of his mummy shaped outer coffin lid, जो कि बहुत ही शानदार सा फीचर था, बहुत ही अद्भुत सा फीचर था उस मम्मी के, मम्मी शेप का जो आउटर कॉफिन था। यानी कि इसको वैसे समझो कि ये कॉफिन है, ठीक है, ये इंसान नहीं है, इसके अंदर है इंसान, ठीक है, ये इंसान नहीं है, ये कॉफिन है। तो अब इसको क्या करते हैं, इस तरीके से खोल दिया जाता है लिड की तरह। तो यहाँ पर ये जो कॉफिन है इसका जो चेहरा है वो कैसा होगा, राजा टट की तरह होगा, यानी कि किंग टट का फेस जो है वो यहाँ पर बनाया जाएगा। तो उसकी तरफ बहुत ही ध्यान से, आकर्षक रूप से वो सारे के सारे यात्री देख रहे थे, ठीक है गाइस। तो यहाँ पे क्या कहा गया, mummy shaped outer coffin lid, यानी बाहर की तरफ से जो कॉफिन है उसके लिड को, यानी उसके ढक्कन को सभी लोग ध्यानपूर्वक देख रहे थे। Some visitors read from guide books in a whisper, और कुछ लोग जो हैं, कुछ यात्री जो थे वहां पर, वो एक गाइड बुक में से, गाइड बुक का मतलब होता है मार्गदर्शिका, कि आप इजिप्ट घूमने गए हो, आपको नहीं पता कहाँ क्या है क्या नहीं है, किसका क्या मतलब होता है, कहाँ किस तरह का व्यवहार करना होता है, तो उसके लिए गाइड बुक दी जाती है, एक हिंदी में कहें तो मार्गदर्शिका दी जाती है। उसे विस्पर करते हुए, धीरे धीरे बिल्कुल फुसफुसाते हुए पढ़ रहे थे। अदर्स स्टूड साइलेंटली, और बाकी जो यात्री थे वो चुपचाप खड़े थे। Perhaps pondering Tut's untimely death in his late teens, शायद वो विचार कर रहे थे, शायद वो चिंतन कर रहे थे, सोच रहे थे मन में कि कैसे टट की जो है वो अनटाइमली, यानी बिना समय, बिना समय का मतलब क्या होता है, अगर किसी टीनेजर की अगर मृत्यु हो जाती है, death in his late teens, यानी कि 19-20 साल की उम्र में अगर किसी की मृत्यु हो जाती है तो उसके बारे में कोई भी व्यक्ति क्या करेगा, विचार करेगा, सोचेगा कि यार कैसे इसकी मृत्यु हो गई यार, या इतना छोटा जो बच्चा है वो उसकी डेथ कैसे हो सकती है। तो बाकी के जो लोग हैं वो अनटाइमली डेथ जो हुई थी टट की, उसके बारे में सोच रहे थे, विचार कर रहे थे। और wondering with a shiver if the pharaoh's curse, और या फिर वो सोच रहे थे डर के मारे कि कहीं इस राजा का हमें श्राप ना लग जाए, डेथ और misfortune falling upon those who disturbed him, कि या तो उनका कर्ज क्या होगा, मृत्यु के रूप में होगा, कहीं वो हमें श्राप ना दे दें कि मैं आराम से सो रहा था, तुम लोगों ने आकर के मेरी पूरी कब्र तोड़ दी और मुझे यहाँ से निकाल के ले गए, तुमने मुझे डिस्टर्ब किया, तो अब मैं तुम्हें श्राप दूंगा। किस चीज़ के लिए? डेथ के लिए। ऐसा कुछ हो नहीं रहा, यात्री सोच रहे, हर इंसान है, अलग अलग तरह के लोग होते हैं, सबकी अपनी अपनी सोच होती है। तो यहाँ पर कुछ जो लोग हैं वो तो अपनी गाइड बुक पढ़ रहे हैं, कुछ लोग जो हैं वो शांति से चुपचाप खड़े हैं, सोच रहे हैं कि कैसे बेवक्त ही इस बच्चे की डेथ हो गई, और कुछ जो लोग हैं वो घबरा करके चुपचाप ऐसे खड़े हैं और कांप रहे हैं कि हम लोग यहाँ आए हैं और यहाँ से किंग टट की बॉडी जो है वो ले जाई जा रही है, तो कहीं ये हमें श्राप ना दे दे, किस चीज़ के लिए, मृत्यु के लिए या दुर्भाग्य के लिए। फॉलिंग अपॉन अस, जो कि हम पर होने वाला है, दोज उन लोगों पर, हु डिस्टर्ब हिम, जिन्होंने उसे परेशान किया है, वहां आकर के डिस्टर्ब किया है, वॉज रियली ट्रू, ये वास्तविकता में सत्य था। तो अब यहाँ पे क्या है, तीन तरह के लोगों के बारे में बताया गया। विजिटर्स जो है तीन ग्रुप के हो गए। पहले वो जो अपनी गाइड बुक पढ़ रहे हैं, दूसरे वो जो सोच रहे हैं कैसे अनटाइमली डेथ हो गई, तीसरे वो जो घबराए पड़े हैं कि भाई अब तो राजा का श्राप हमें लगने वाला है। The mummy is in very bad condition because of what Carter did in the 1920। और मम्मी जो है वो बहुत ही बुरी कंडीशन में थी, यानी कि जो शव था वो बहुत ही क्षतिग्रस्त हो चुका था, बहुत दुर्व्यवस्था में था, क्योंकि जो भी कार्टर ने किया था 1920s के अंदर, 1920s के अंदर देखो क्या होता है कि जब एक्सकेवेशन किया जाता है ना तो हथौड़े को तरीके से चलाया जाता है कि कोई इंपॉर्टेंट चीज़ ना टूट जाए या कोई ऐसा साक्ष्य जो हमें इतिहास के बारे में बहुत ज़रूरी जानकारी दे सकता है वो कहीं बर्बाद ना हो जाए, ठीक है। इसलिए आपने देखा होगा कि ज़्यादातर लोग जो हैं वो, अ, लोहे के ब्रश से या नॉर्मल जो ब्रश होता है उससे ब्रशिंग करते हुए खुदाई ज़्यादा करते हैं कि जो भी चीज़ यहाँ पर है वो सही तरीके से निकले। कार्टर भाई साहब जो है ना, इनमें थोड़ी सी अकल की कमी थी, ये चले गए हथौड़ा हथौड़ा लेके घणवण लेकर के धाम धूम करके तोड़ दिया। ऐसे नहीं तोड़ना होता है। उसकी वजह से किंग जो है, किंग टट की जो मम्मी है उसे बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा था। सेड ज़ाही हवस, जो कि secretary general of Egypt supreme council of antiquities के, यानी प्राचीन वस्तुओं का जो सुप्रीम काउंसिल है उसके जनरल सेक्रेटरी हैं, उन्होंने कहा, जिनका नाम है ज़ाही हवास, ये है वो ज़ाही हवास, इन्होंने ये कहा कि कार्टर ने जिस तरीके से 1920 में सत्यानाश मचाया है उसकी वजह से मम्मी जो है वो बहुत ही बुरी स्थिति में हमें मिली। As he leaned over the body for a long first look, जैसे ही he leaned over the body, वो थोड़े से झुक करके उस शव को, उस शरीर को लंबे समय तक फर्स्ट लुक में देखते रहे, यानी कि अच्छी तरीके से उसको ऑब्जर्व करते रहे कहाँ क्या है क्या नहीं है। लेकिन ऑब्जर्व करने के बाद उन्हें पता चला कि सत्यानाश हो रखा है। कार्टर, कार्टर होवर्ड कार्टर, जिनका पूरा नाम होवर्ड कार्टर है, that is was the British archaeologist, जो कि एक ब्रिटिश आर्कियोलॉजिस्ट थे, who in 1922 discovered Tut's tomb, जिन्होंने 1922 के अंदर खोज निकाला था टट की कब्र को। After years of futile searching, जब कई साल बीत गए व्यर्थ की, बिना मतलब की खोजबीन करते हुए, और सब लोग अलग-अलग जगह पर किंग टट जो है उसको ढूंढ रहे थे लेकिन वो नहीं ढूंढ पाए, तब कार्टर ने ढूंढा था 1922 के अंदर, यानी कि बहुत सारी बेकार की सर्चिंग के बाद में उन्हें जाकर के वो बॉडी मिली थी। इट कंटेक्स्ट, और इसके साथ क्या क्या था, through hastily ransacked in antiquity, और इसके अंदर इसमें सम्मिलित था थ्रू हेस्टली, बहुत ही, आ, जल्दबाजी, जल्दबाजी के तरीके से लूट करने की कोशिश की गई थी एंटिक्विटीज की, यानी उसके अंदर सोना चांदी जो कुछ भी पड़ा था उसकी लूट करने की बहुत गलत तरीके से कोशिश की गई। वर सरप्राइजिंगली कंप्लीट, जो कि बहुत ही आश्चर्यजनक तरीके से पूर्ण हुआ था। दे रिमेन, The richest royal collection ever found and have become part of the pharaoh's legend, और जो कि हमेशा सबसे रिचेस्ट, सबसे अमीर रॉयल कलेक्शन जो थे, यानी कि राजशाही जो वस्तुओं का संरक्षण था जो कि अब तक पाया गया था, यानी इजिप्ट में और बहुत सारी खोजें हुई थी, लेकिन जो कार्टर ने जो खोज की थी उसमें शाही वस्तुएं सबसे ज्यादा मिली थी, यानी कि सबसे लार्जेस्ट कलेक्शन शाही वस्तुओं का वहां पर मिला था। Have been become the part of the professor legend, जो कि राजा की जो भी पारंपरिक कथाएं हैं उनका हिस्सा था। स्टनिंग आर्टिफैक्ट्स, शानदार या लाजवाब हस्तकृतियां, हाथ से बनाई हुई चीजें, इन गोल्ड जो कि सोने की थी। Their eternal brilliance meant to guarantee resurrection, और जो उनका एटर्नल यानी कि सदैव रहने वाला जो ब्रिलियंस था, जो उनकी समझदारी थी, जो उनकी सोच थी, मेंट टू गारंटी, ऐसा लग रहा था कि वो गारंटी दे रही है, गारंटी दे रही है मतलब हमें प्रतिपुष्ट कर रही है कि भाई ये ऐसा ही होगा पुनर्जीवन को, यानी कि वहां जितनी भी उनके आसपास चीजें पड़ी थी, जो भी शाही कलेक्शन उनके आसपास पड़ा था, उन सारी चीजों को देख करके ऐसा लग रहा था कि भाई ये राजा तो सच में यही सोच करके यहाँ लेटा हुआ है कि वापस जिंदा होना ही है। मतलब इस बात के पे कोई डाउट ही नहीं है, इस बारे में कोई बहस करने की जरूरत नहीं है कि वापस जिंदा होगा कि नहीं होगा, ये वापस जिंदा होगा ही होगा। वो इस तरीके से वहां पर सारी चीजें रखी हुई थी। Caused a sensation at the time of the discovery, और यही कारण था कि वहां पर एक सनसनी फैल गई थी जिस समय डिस्कवरी हुई, जब उसके टॉम को खोजा गया। अब आप एक चीज सोचो कि जस्ट कल्पना करके देखना, मैं तो कर रहा हूं तो मुझे तो ठीक लग रही है कल्पना, आप लोग मेरे साथ चलो, है ना, देखो अपन चलते हैं कहीं पे, मैं आपको घुमा के लाता हूँ थोड़ा सा। हम लोग किसी एक ऐसे घर में गए जहां पर जो घर बहुत पुराना है, बहुत सालों से बंद है। उस घर के अंदर हम लोग गए, एक कमरे में, दो कमरे में, तीन कमरे में, चार कमरे में, पांचवें कमरे में जैसे हम लोग जाते हैं तो अंदर हम देखते हैं कि कुर्सी पर एक व्यक्ति बैठा है और उसके आसपास खाने पीने की बहुत सारी चीजें पड़ी हैं, लेकिन जो कि 50-60 साल पुरानी है। उसकी अलमारी है, फैन है, सब कुछ, उसकी जरूरत का हर सामान उस कमरे में है कि जैसे वो अगर, जैसे कि वो सो रहा है, थोड़ी देर में उठेगा तो उठने के बाद उसे सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। उसके नहाने के लिए वहाँ पर एक बाथ टब भर के रखा हुआ है, वहीं पर एक टॉवल वगैरह रखा हुआ है, उसके नहाने के बाद पहनने के कपड़े वगैरह रखे हुए हैं, सेंट्स वगैरह सारी चीज़ें वहाँ रखी हुई है। आप जैसे कि वो यही सोच करके वहाँ बैठा है कि एक दिन मैं वापस उठूंगा और उठते ही मुझे इन सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी।
तो आप इस दृश्य को अगर इमेजिन कर पाएँ, समझ पाएँ, तो उस टॉम्ब में क्या परिस्थिति होगी, आप उस चीज़ को भी बहुत अच्छी तरीके से समझ पाएंगे कि कब्र में जब घुसे तो जिस समय डिस्कवरी हुई टट की, उस समय में सारी चीज़ें इस तरीके से रखी हुई थी, ऐसी व्यवस्थित थी जैसे निश्चित तौर पर पुनर्जीवन होने वाला है, यानी कि वो वापस ज़रूर जीवित होगा। And still get the most attention, और फिर भी सबसे ज़्यादा ध्यान को आकर्षित कर रहा था, यानी कि उस कमरे में जो जमी हुई चीज़ें थी और जिस तरीके से उस कमरे को सजाया गया था, आ, किस बारे में, रिसरेक्शन के बारे में, यानी कि पुनर्जीवन के बारे में, वही सबसे ज़्यादा ध्यान आकर्षित कर रहा था। But Tut was also buried with everyday things he had want in the afterlife. लेकिन टट को जिस तरीके से दफनाया गया था, उसकी रोजमर्रा की जो चीज़ें थी, यानी प्रतिदिन काम आने वाली जो चीज़ें थी, he had want in the afterlife, जो कि जीवन के बाद उसे चाहिए थी, बोर्ड गेम्स यानी कि शतरंज, अ ब्रॉन्ज रेजर, एक कांसे का रेजर शेव वगैरह करने के लिए, लिलन अंडरगारमेंट्स, लिलन एक तरह का कपड़ा होता है जैसे कॉटन होता है, पॉलिस्टर होता है, वैसे लिलन भी एक तरह का कपड़ा होता है, अच्छा होता है, अमीर लोग ज़्यादा पहनते हैं। तो लिलन के अंडरगारमेंट्स थे उसके, cases of food and wine, और बक्से पड़े थे वहाँ जिसके अंदर फूड भी पड़ा था, खाना भी पड़ा था, वाइन भी पड़ा था। अभी लेके गया था ना उस कमरे में घुमाने के लिए, बताया था ना, सारी चीज़ें जो भी एक व्यक्ति को आवश्यकता पड़ेगी, कि जैसे सब ये मान रहे हैं कि किंग टट जो है उसकी मृत्यु नहीं हुई है, वो सो रहा है, वो कभी भी उठ जाएगा और उसे इन सारी चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी। This is the truth of, कहते हैं ना, पुनर्जीवन जो है या पुनर्जन्म हो जाना जो है उसका सत्य मानते थे वो लोग। और उनको नहीं लगता था कि किसी और जगह कहीं किसी और रूप में व्यक्ति पैदा होगा, उनका ये मानना होता था कि यही पैदा होगा वापस। इसीलिए आपने देखा होगा कई जो, अ, सभ्यताएं हैं उनमें कहा जाता है रेस्ट इन पीस, है ना। बहुत सारे लोग इसको लेकर के डिबेट करते हैं कि रेस्ट इन पीस कहना चाहिए कि नहीं कहना चाहिए। देखिए, रेस्ट इन पीस का एक ऐसा कॉन्सेप्ट है कि जहां पर या जिन सभ्यताओं में ये माना जाता है कि जिसकी मृत्यु हुई है वो केवल और केवल कयामत के दिन तक के लिए लेटा हुआ है। वहां पे कयामत के दिन ये जितने लोग हैं जिन्हें दफनाया गया है या जिनकी ममीज़ हैं, ये सारे के सारे उठ खड़े होंगे, तो वहां पर आप कह सकते हैं रेस्ट इन पीस। लेकिन अगर आप सनातन में देखेंगे तो वहां पर कोई भी रेस्ट इन पीस नहीं कहता। क्यों नहीं कहता? क्योंकि यहाँ पर जो, अ, क्रिमेट करने का तरीका होता है, जो दाह संस्कार का तरीका होता है अंतिम विदा का, उसमें व्यक्ति के शरीर को जला दिया जाता है और जलाने के बाद में उसकी राख रह जाती है। तो राख से कोई इंसान वापस खड़ा नहीं होता, तो इसलिए वहाँ पर सनातन सभ्यता के अंदर जो है वो रेस्ट इन पीस नहीं कहा जाता है। यहाँ पे आप श्रद्धांजलि के लिए दूसरे शब्दों का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन ऐसी जगह जहाँ पर कब्र हो, कब्रिस्तान में दफनाया जा रहा हो, वहां पर आप रेस्ट इन पीस का इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, तो ये डिफरेंस आ जाता है यहाँ पे। तो ये क्या मान रहे हैं कि ये सब कब्र में आराम कर रहे हैं, कयामत के दिन सारे उठ खड़े होंगे। After months of carefully recording the Pharaoh's funerary treasures, Carter began investing his three nested coffins, opening the first. He found a shroud adorned with garlands of willow and olive. चलो तो ज़्यादा लंबा हो गया सेंटेंस, थोड़ा पार्ट कर लेते हैं इसका। After months of carefully recording the pharaoh's funerary, यानी कि कई महीनों तक जब ध्यानपूर्वक रिकॉर्ड किया गया, सावधानी से रिकॉर्ड किया गया, राजा के साथ में जो भी चीज़ें दफनाई गई थी, यानी कि राजा के साथ में जो खजाना था, ट्रेजर्स जो थे, उन्हें कार्टर जो है उसने investing his three nested coffins, यानी कि उसके आसपास जो और तीन कॉफिन्स थे, तीन इस तरह के और जो कॉफिन्स थे, उनकी खोज करना शुरू किया। ओपनिंग द फर्स्ट, उसने पहला कॉफिन खोला, ही फाउंड अ श्राउड, जिसमें उसे कफन मिला। ठीक है ना, मरने के बाद जो कपड़ा पहनाया जाता है उस कपड़े को श्राउड कहा जाता है। ठीक है, जैसे कि आपने मूवी में बताऊं तो कौन सी मूवी में देखा होगा श्राउड, अम, रेस टू के अंदर जो है सैफ अली खान एक कफन चोरी करता है जिसे, अ, श्राउड ऑफ ट्यूरिन कहा जाता है। यानी कि, अ, ईसा मसीह की मृत्यु के पश्चात जो सबसे पहला कफन उन्हें पहनाया गया था, कहते हैं उनके खून से उस पे, अ, जो प्लस वाला साइन होता है ना जीसस क्राइस्ट का, वो बन गया था, तो उसे श्राउड ऑफ, अ, श्राउड ऑफ ट्यूरिन उसे कहा जाता है। तो श्राउड यानी कफन जो किसी भी, अ, मृत इंसान को पहनाया जाता है कपड़ा, वो जिस कपड़े से ढका जाता है। एडोर्न्ड, वह श्राउड या कफन जो है वो सजा हुआ था विथ गार्लैंड्स, मालाओं के साथ। और मालाएं किसकी? विलो एंड ऑलिव यानी बेंत और जैतून की जो पत्तियां होती हैं, लीव्स होती हैं, उसकी मालाएं। वाइल्ड सरेले यानी अजवाइन, लोटस पीटल्स एंड कॉर्नफ्लावर, उसके साथ में लोटस पीटल्स थे यानी कि कमल के फूल थे, और कॉर्नफ्लावर्स भी थे उसके साथ में। द फेडेड एविडेंस, जो कि बिल्कुल धुंधले पड़े हुए साक्ष्य थे of a burial in March और अप्रैल। और इन सारी चीज़ों को जो भी उसके श्राउड पर रखा हुआ था उससे देख करके ये पता चल रहा है कि इस व्यक्ति को या तो मार्च के महीने में या अप्रैल के महीने में दफनाया गया होगा, क्योंकि ये सारी की सारी जो चीज़ें हैं ना, इनके उगने का जो समय है वो मार्च अप्रैल का टाइम है, यानी ये सारी चीज़ें केवल मार्च अप्रैल के टाइम में ही उपलब्ध हो सकती हैं, इसलिए ऐसा अंदाज़ा लगाया गया कि उन्हें मार्च या अप्रैल में दफनाया गया होगा। When he finally reached the mummy, और अंत में जब उस श्राउड को हटा करके वो शव पर उस मम्मी के पास पहुंचा, दो ही रन इनटू ट्रबल, तो उसे मुसीबतें होने लगी, परेशानी होने लगी। The ritual resins had hardened, cementing Tut to the bottom of his solid gold coffin, यानी कि जो रिचुअल है रीसन्स के, यानी कि जो भी चिकना पदार्थ जो है उनकी बॉडी को प्रिजर्व रखने के लिए, सुरक्षित रखने के लिए लगाया जाता है, तो एक तरह का तेल किस्म का होता है वसा वाला, ठीक है। हेड हार्डन्ड, वो क्या है, ठोस हो गया था। जैसे कि आप ये मानिए कि मोम होता है, तो मोम जो है जब गरम-गरम डाला जाएगा कहीं पे तो कैसा होगा, लिक्विडिश होगा, उसे हटाया जा सकता है। लेकिन सोचो कि 3300 साल तक अगर कोई ऐसा व्यक्ति मोम के अंदर ही पूरा पैक रहा हो, मोम का मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, हालांकि मोम नहीं था, वो अलग तरीके के चिकने पदार्थ होते हैं जो ममीज पर लगाए जाते हैं। अब क्या है, वक्त के साथ वो बिल्कुल ठोस होकर के पत्थर हो गए, क्योंकि वो बस तेल लगाते जाओ, पट्टी लपेटते जाओ, तेल लगाते जाओ, पट्टी लपेटते जाओ। अब क्या है, पत्थर हो गया वो। अब वो पट्टी हटाने की कोशिश करे या उस चिकने पदार्थ को हटाने की कोशिश करे तो वो उससे हट ही नहीं रहा था। तो वहां आकर के कार्टर जो है परेशान होने लगा। हेड हार्डन, वो कठोर हो गया था। Cementing Tut to the bottom of his solid gold coffin, और जो कि सीमेंटिंग का मतलब होता है उसे दफन करते समय चिपक गया था। Tut to the bottom of his solid gold coffin, और उस सॉलिड से यानी कि सख्त बने हुए गोल्ड के कॉफिन में उसे नीचे की ओर लेटाया गया था। No amount of legitimate force could move them, और कितना भी आप जोर लगा लो, कितना भी दम लगा लो, कितनी भी कोशिश कर लो, आप उसे उठा नहीं सकते थे। कितनी भी आप ताकत का इस्तेमाल करो, आप उसे हिला डुला नहीं सकते थे। ऐसा किसने देखा? हमारे भाई साहब जो है ना, जिन्होंने सत्यानाश किया था उनके टॉम का, कार्टर ने, ठीक है। कार्टर रोट लेटर, कार्टर ने बाद में ये चीज लिख करके बताई, what was to be done, कि अब क्या करते, क्या किया जा सकता था वहां पर जब उसके शरीर को हिलाया नहीं जा पा रहा था या उसके शरीर को बाहर निकालने में वो लोग समर्थ नहीं थे। कोशिश कर रहे थे लेकिन शरीर बाहर नहीं निकल रहा था। कार्टर और उसकी टीम लगे हुए थे। एक तो चिकना और इतना भारी हो गया था, और फिर कॉफिन का जो है साइज कई बार डिफर कर जाता है। कई बार क्या होता है, कॉफिन का साइज इतना ही होता है नॉर्मली, ठीक है, आप ये मान लो कि एक मीटर तो नहीं, आधा मीटर पौन मीटर होता है। लेकिन कई बार क्या होता है, जब कॉफिन ऐसे ज़मीन में बनाया जाता है ना, तो वो बहुत गहरा होता है, तो वहाँ से किसी को बाहर निकाल पाना कई बार मुश्किल होता है, खास करके जब उसे ऐसे चिकने पदार्थों से या ऐसी चीज़ों से लपेट के रखा गया हो, तो जो सख्त के वक्त के साथ जम गई हो वहीं पर वो फिक्स हो गया। तो कितना भी फोर्स लगा रहा था कार्टर और उसकी टीम, लेकिन वो उसे बाहर नहीं निकाल पा रहे थे, उठा नहीं पा रहे थे। The sun can beat down like a hammer this far south in Egypt, और सूरज जो है वो एकदम हथौड़े की तरह प्रहार कर रहा था, मतलब गर्मी इतनी ज़्यादा हो रही थी क्योंकि साउथ ऑफ इजिप्ट में हम लोग थे। And Carter tried to use it to loosen the resins, यानी कि जो चिकनाहट उस पर लगी थी, तो कार्टर ने सोचा कि भाई एक काम करते हैं कि ये जो चिकनाहट है इसको सूरज में रख देते हैं, तपती धूप में रख देते हैं शव को, तो इसमें से अपने आप क्या होगा कि ये पिघल जाएगा। तो उसने ऐसा प्रयास किया। For several hours he set the mummy outside in blazing sunshine. तो उसने मम्मी को उठा करके बाहर की तरफ ब्लेजिंग यानी जोर से तपतपाती हुई धूप के अंदर उसे रख दिया। That heated it to 149 degree Fahrenheit, जिसने इसे एक सौ उनपचास यानी 149 डिग्री फ़ारेनहाइट तक इसे गर्म कर दिया। नथिंग बग्ड, कोई फर्क नहीं पड़ा, जरा सा फर्क नहीं पड़ा। कार्टर भाई साहब बहुत हार्डली कोशिश कर रहे हैं कि उसमें से जो मम्मी है, जो शव है, बाहर निकले, लेकिन उनकी सारी जो कोशिशें हैं वो नाकाम हो रही हैं। तो अब यहाँ पर क्या हुआ कि उन्होंने क्या देखा कि यार इसके ऊपर जो चिकनाहट है ना, इसको हटाने के लिए अब क्या करूं, कुछ भी काम नहीं आ रहा, सब लोगों ने सारा जोड़ लगा के देख लिया, नहीं हट रहा, इसको सूरज में रख देते हैं, सूरज में वहां पे उसे रख दिया तब भी नहीं हो रहा, ठीक है। तो यानी कि अभी भी वो उसे वहां से हटा नहीं पा रहे। He reported with scientific detachment, यानी कि साइंटिफिक वैज्ञानिक तौर पर जो भी उसके मन में था उससे अलग हटकर, डिटैचमेंट से उसने क्या बताया, क्या रिपोर्ट की, that the consolidated material had to be chiseled away from beneath the limbs and trunk before it was possible to raise the king's remains. यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि ये जो जमा हुआ जो भी पदार्थ है, कंसोलिडेटेड मतलब ये जो लिक्विड था जो अब जाम हो गया है, had to be chiseled away यानी छेनी से काटा जाए, यानी कि इसको छेनी हथौड़े से या कोई काटने वाली चीज से इसको अलग किया जाए, beneath the limbs and trunk, limbs और ट्रंक के नीचे की ओर, before it was possible to raise the king's remain, इससे पहले कि यह संभव हो सके कि हम राजा के बचे हुए अवशेषों को प्राप्त करें। यानी राजा के बचे हुए अवशेष प्राप्त करने के लिए हमें छेनी हथौड़े से काट करके तोड़ करके इसे ऐसी जगह से काटना और तोड़ना चाहिए जहां पर राजा को ज़्यादा नुकसान ना हो, और हम इसे इस तरीके से राजा के बचे हुए अवशेष इससे बाहर निकाल सकते हैं। इन हिज डिफेंस, अपनी सुरक्षा के लिए, अपने आप को बचाने के लिए, Carter really had little choice. Carter के पास बहुत कम कोई ऐसा मौका बचा था कि उसके पास ज़्यादा चयन करने के लिए कोई चीज़ें थी नहीं, ज़्यादा ऑप्शन थे नहीं उसके पास। If he hadn't cut the mummy free, अगर वो उसे काट करके ऊपर से और मम्मी को अगर स्वतंत्र नहीं करता, thieves most certainly would have circumvented the guards and ripped it apart to move the gold. तो उसके मन में ये था कि अगर वो मम्मी को इससे जो भी ये चिकना पदार्थ है इससे अगर काट करके अलग नहीं कर पाता तो चोर जो हैं, जितने भी चोर हैं, मोस्ट सर्टेनली मुख्य रूप से निश्चित तौर पर वुड have सर्कमवेंटेड यानी कि द गार्ड्स, गार्ड्स को धोखा दे करके, यानी कि उनको चकमा दे करके, एंड रिप्ड इट अपार्ट, और वो इसे तोड़ करके अलग कर देंगे, टू रिमूव द गोल्ड, वहाँ से सोना हासिल करने के लिए। तो अब ये क्या कह रहा है कि अगर मेरे पास अब ज़्यादा ऑप्शन तो है नहीं, या तो मैं इसे जैसे तैसे तोड़ करके निकाल करके और राजा के बचे हुए अवशेषों को मैं प्राप्त कर लेता हूँ, या तो मैं ऐसा कर लूँ, ऐसा नहीं कर पाता और मैं अगर यहीं छोड़ता हूँ, यहाँ पे गार्ड भी लगा दूंगा तो क्या होगा, चोर आएंगे, गार्ड को चकमा देंगे, धोखा देंगे और अंदर आ जाएंगे और वो किसी ना किसी तरह से तोड़ करके और राजा का बचा हुआ जो भी राजा ने पहन रखा होगा अंदर की तरफ सोना चांदी वगैरह वो सब लेकर के भाग जाएंगे, सारा गोल्ड लेकर के भाग जाएंगे। In Tut's time the royals were fabulously wealthy, क्योंकि टट के समय में रॉयल्स जितने भी राजशाही लोग थे वो असाधारण तरीके से, आश्चर्यजनक तरीके से बहुत ही वेल्दी थे, बहुत ही धनवान थे, अमीर थे। एंड दे थॉट और होप्ड, और ऐसा उन्होंने सोचा या उम्मीद की, they could take their riches with them, कि वो अपनी अमीरियत, जो भी सोना चांदी है उनका, वो अपने साथ ले जा सकते हैं। ऐसा कौन कह रहा है? कार्टर जो है ऐसा सोच रहा है कि भाई चैप्टर हमें ये सजेस्ट करता है कि यहाँ पे राजा, राजा के पास में इतना सोना चांदी मरने के बावजूद भी, तो ऐसा लगता है कि रॉयल परिवार के जो लोग हैं वो ये सोचते थे कि भाई मेरी अमीरियत सिर्फ मेरी, जो भी मेरा सोना चांदी है सारा मैं अपने साथ लेके जाऊंगा। वो शायद भूल गए थे कि कफन में जेब नहीं होती। <laughs> ठीक है, <coughs> तो यहाँ पर यही चीज़ है कि ऐसा लग रहा है कि उन्हें लगता है कि कफन में जेब होती है तो पॉकेट्स नहीं होती, जो भी आपका सोना चांदी, जो भी आपके पोजेशन वाली जो चीज़ें हैं जिन पर आपका अधिकार है, स्वामित्व है, मालिकाना हक है, वो सारी चीज़ें यहीं रह जाती है, आपके साथ कुछ नहीं जाता। For his journey to the great beyond, उनकी जो यात्रा थी जो कि आगे तक थी, King Tut was lavished with glittering goods. King Tut जो है वो लेविश्ड का मतलब होता है बहुत ही विलासितापूर्ण तरीके से, ऐश्वर्य से, शान और शौकत से, विथ ग्लिटरिंग गुड्स, चमचमाती हुई चीज़ों के साथ, प्रीशियस कॉलर्स और बहुत ही कीमती, कॉलर्स का मतलब होता है गले में पहनने वाले, इनलेड नेकलेसेस और इनलेड जो नेकलेसेस हैं सोने के बने हुए नेचुरली, ब्रासलेट्स, कंगन, रिंग्स, अंगूठियाँ, एमुलेट्स, ताबीज़, अ सेरेमोनियल एप्रन, एप्रन यानी कि एक सेरेमनी में जो पहनते हैं ना, आपने देखा होगा इजिप्टियन किंग वगैरह जो होते हैं वो एक चोगा सा पहनते हैं लंबा सा, यहाँ से शुरू होता है पैरों तक जाता है, पूरा का पूरा एक एप्रन टाइप का होता है वो, ठीक है। सैंडल्स, पैरों में पहनने वाले सैंडल्स, शीतल्स, खोल या मयान, फॉर हिज फिंगर्स, अपनी उंगलियों को रखने के लिए, उनके लिए भी सोने के एक दस्ताने टाइप के होते हैं, एंड टॉयज और अपने अंगूठों को, and now iconic inner coffin and mask all of pure gold. Iconic यानी कि मूर्ति के समान इनर कॉफिन, कॉफिन के अंदर की तरफ, एंड मास्क और मुखौटे के तौर पे। ये देखो इस तरह के मुखौटे भी वो लोग पहनते थे, या फिर जो उनकी कब्र वगैरह होती थी उस पर इस तरह का मुखौटा बनाया जाता था। ऑल ऑफ प्योर गोल्ड, और ये सारी चीज़ें किसकी बनी होती थी? सोने की बनी होती थी। तो इस पूरे के पूरे जो हमारी ये स्लाइड है, इस स्लाइड में बस ये बताया गया है कि सोने के किस तरह के आभूषण, किस तरह के चप्पल, जूते, अंगूठियाँ, नेकलेस, हार, मुखौटे, ये सारी की सारी चीज़ें वहाँ के राजा पहनते थे या ग्रहण करते थे, धारण करते थे। To separate Tut from his adornments, Tut को यानी किंग टट को अपनी सारी सजावट की चीज़ों से अलग करने के लिए, आभूषणों से अलग करने के लिए, यानी उससे आभूषण उतारने के लिए, Carter's man remove the mummy's head and severed nearly every major joint. तो कार्टर के जो लोग थे उन्होंने मम्मी जो थी टट की उसके सर को हटा दिया था एंड सेवर्ड, और लगभग लगभग चोट पहुंचाना या तोड़ना शुरू कर दिया था, नियरली लगभग एवरी मेजर जॉइंट। हमारे शरीर में जितने भी मुख्य जोड़ होते हैं ना, कमर का जोड़ हो गया, गर्दन का जोड़ हो गया, घुटनों का हो गया, कोहनी का हो गया, कंधे का हो गया, ये सारे के सारे मेजर जॉइंट्स हैं, इन्हें भी तोड़ दिया। वंस दे हैड फिनिश्ड, और एक बार जब उनका ये काम खत्म हो गया, they reassembled the remains on a layer of sand in a wooden box. तो उन्होंने बाकी सारी, जब एक बार उनका काम हो गया तो उन्होंने सारी चीज़ों को एक लकड़ी के बॉक्स में मिट्टी बिछा करके, सैंड बिछा करके उसके पास में सारी चीज़ें, जहाँ हाथ रखना है हाथ रख दिया, जहाँ सर रखना है रख दिया, यानी कि उसके टुकड़े टुकड़े कर दिए थे, लेकिन बाद में उसको बस जमा करके रख दिया वुडन बॉक्स में। With paddling that concealed the damage, और उन्हीं सारी चीज़ों के साथ में जो कि डैमेज पहुंचाने वाली थी। The bed where Tut now rest, उस बिस्तर पे जहां पर अब टट आराम करता है, यानी कि वापस उसी जगह पर जहां पर वो रखा हुआ था, लेकिन कॉफिन वगैरह तो सोने का था तो ले गए, एक वुडन बॉक्स के अंदर डाल करके सारी चीज़ों को कंसील करके और वहीं पे रख दिया था। Archaeology has change substantially in the intervening decades. Archaeology जो है यानी कि अन्वेषण का जो काम है वो काफ़ी बदल गया है, काफ़ी अधिक मात्रा में बदल गया है इन इंटरवेनिंग इस समय में, यानी कि जब टट को कार्टर ने खोजा तब से लेकर अब तक जो है आर्कियोलॉजी करने का तरीका बदल गया है। फोकसिंग लेस ऑन ट्रेजर, अब जो लोग आर्कियोलॉजी में काम करते हैं उनका खजाने में कोई इंटरेस्ट नहीं होता। ये तो कह रहे हैं फोकसिंग लेस, ये तो कम की बात कर रहे हैं, लेकिन एक्चुअल जो आर्कियोलॉजिस्ट होते हैं ना उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता। भाई आपको या मुझे एक सोने का घड़ा मिल जाए कहीं पे खुदाई के दौरान, आप और मेरा सबसे पहला काम ये होगा चुपचाप उसे उठाया, अपने बैग में डाला और बिना किसी को बताए घर ले जाकर रख दिया।
सामान्य व्यक्ति की सोच ऐसी होती है। आर्कियोलॉजिस्ट जो है ना, वो इस सोच के लोग नहीं होते। आर्कियोलॉजिस्ट जो होते हैं, अन्वेषणकर्ता जो होते हैं, उनको अगर सोने का घड़ा मिलेगा उसको देख करके बहुत खुश होते हैं, उसे बहुत एडमायर करते हैं। अरे यार, आज के 700 साल पहले ऐसे घड़े हुआ करते थे। वो उसे निकालेगा, उसे साफ करेगा, उसे तरीके से देखेगा और ले जा करके उसे क्या करेगा, म्यूजियम में रखेगा। जो गवर्नमेंट का म्यूजियम होगा ना, वहां पर जाकर उसे सबमिट कर देगा, वहां जमा करा देगा। वो ये नहीं चाहता कि मैं संपत्तिवान बन जाऊं, वो चाहता है कि मेरे देश की जो संपत्ति है या मेरा देश की जो 700 साल पहले का वैभव था, दुनिया उसे देखे, मेरे देश के लोग उसे देखें। तो इन लोगों की सोच बड़ी अलग होती है, ये आम लोगों की तरह नहीं सोचते। इसीलिए जब यहाँ पे कहता ना फोकसिंग लेस, यानी कि आजकल के जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं वो ट्रेजर में कम रुचि रखते हैं, more on the fascinating details, बल्कि आश्चर्यचकित करने वाली जो डिटेल्स होती हैं जीवन की, उसके बारे में ज़्यादा सोचते हैं। And intriguing mysteries of death, और जटिल से जटिल जो रहस्य होते हैं मृत्यु के, उनके बारे में जानने की उनकी इच्छा ज़्यादा होती है। It also uses more sophisticated tools, इसीलिए आज के समय के जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं वो और ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड यानी कि जटिल या सुविज्ञ, तो इसमें से आप सुविज्ञ ले लीजिए, जो किसी भी काम के लिए सबसे अच्छा औजार है, सबसे अच्छी टेक्नोलॉजी है, किसी भी अन्वेषण को करने के लिए, आर्कियोलॉजिकल सर्वे करने के लिए उसका इस्तेमाल करते हैं, उन टूल्स का इस्तेमाल करते हैं, इंक्लूडिंग मेडिकल टेक्नोलॉजी, जिसमें मेडिकल टेक्नोलॉजी को भी शामिल किया जाता है कि मेडिकली किसी चीज़ को अच्छी तरीके से देखा जा सके। ठीक है गाइस, तो ये हमारा चैप्टर था और हम देख रहे थे कि कार्टर साहब जो हैं उन्होंने किस तरीके से सत्यानाश करा, कैसे उनके साथ वाले जो थे वो साइंटिस्ट ना होकर के लुटेरे की तरह व्यवहार कर रहे थे, जिसकी वजह से, अ, टट जो है उसका पूरा का पूरा बॉडी, शरीर जो है वो खराब हो गया। कार्टर की जगह अगर आप होते तो क्या करते? चलिए इसी क्वेश्चन को ले लेते हैं आज कि कार्टर की जगह अगर आप होते और ऐसा ही सोना चांदी सब कुछ होता, तो क्या आप किसी भी एक ऐसे शव को जिसकी मृत्यु हो चुकी है 3300 साल पहले, लेकिन इतने समय से वो ऐसा सुरक्षित पड़ा था, क्या आप उसको ऐसे तोड़ते फोड़ते उसकी गर्दन अलग कर देते, उसके सारे जॉइंट तोड़ देते और बाद में उसे ऐसे बक्से में डाल के रख देते? क्या आप ऐसा करते? या इस चीज़ के बारे में आप लोगों का क्या ख्याल है? आप ऐसा करते या नहीं करते? उसका तो खैर एक स्वाभाविक आंसर है जो मुझे पता है, आप लोग सभी कहेंगे नहीं सर ऐसा नहीं करते, लेकिन आप लोगों की क्या सोच है कि ये जो घटना है इसके बारे में आप क्या सोचते हैं, उसे उस पर आप टिप्पणी कीजिए। ठीक है, तो नीचे कमेंट में मुझे लिख करके बताइएगा कि आप लोग इस बारे में क्या सोचते हैं। Till that, thank you very much. मैं आपसे अगले वीडियो के अंदर मिलूंगा। Take care of yourself and bye bye, see you soon.